हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं Basics of Inequalities. इससे पहले जो हमने लेक्चर देखा था उसमें हमने पढ़ा था ब्रैकेट्स क्या होते हैं, उसके बाद हमने ये भी देखा था यूनियन ऑफ सेट क्या होता है, इंटरसेक्शन ऑफ सेट क्या होता है। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। इसमें सबसे पहला देखना कि सपोज अपने पास कभी भी ऐसा है, दो एग्जाम्पल्स है, दो लोग हैं, एक का नाम है ए, एक का नाम है बी। हमें ऑलरेडी पता है कि ए का जो वेट है वो 50 केजी है, बी का जो वेट है वो 40 केजी है। तो अगर वेट के हिसाब से इनइक्वालिटी साइन लगाएं तो किस तरीके से लगाएंगे? तो तुम डायरेक्टली बोलोगे sir weight of A is greater than weight of B. ये वाला साइन सबको पता होगा। इधर ओपन है मतलब ये ग्रेटर, इधर क्लोज्ड है, इधर मतलब ये स्मॉल, ठीक है। तो we can say that 50 KG is greater than 40 KG, इसमें कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। ओके, सपोज करो कि एक महीने के बाद दोनों का वेट गेन हो गया, दोनों ने वेट गेन किया और दोनों के पाँच पाँच के जी बढ़ गए। पाँच पाँच के जी अगर बढ़ गए तो ए का वेट कितना हो गया? तुम बोलोगे 50 के जी पहले था, 5 के जी और बढ़ गया। अच्छा, बी का वेट कितना हो गया? तुम बोलोगे 40 के जी पहले था, 5 के जी इसका भी बढ़ गया, दोनों ने पाँच पाँच के जी वेट गेन किया है। अच्छा, तो इसका ओवरऑल वेट कितना हो गया? 55 के जी। इसका ओवरऑल वेट कितना हो गया? 45 के जी। अभी भी वेट किसका ज़्यादा है? तुम बोलोगे ऑब्वियसली ए का वेट ज़्यादा है, बी का वेट अभी भी कम है। This means कि हमने अगर शुरुआत में एक रिलेशन रखा था कि 50 is greater than 40 या फिर A is greater than B, अब हमने क्या किया, कुछ ऐड कर दिया दोनों साइड। बेसिकली यही हुआ ना, दोनों साइड मैंने कुछ एक कांस्टेंट ऐड कर दिया। तो क्या इस इनइक्वालिटी के साइन में कोई फर्क पड़ा? तुम बोलोगे नो सर, ये तो पता ही है। ओके, कोई बात नहीं। चलो एक और एग्जाम्पल। पहले इस एक का वेट था 50 के जी, एक का वेट था 40 के जी, ठीक है। मान लेते हैं एक महीना बाद दोनों का 10-10 के जी कम हो गया, ठीक है, 10 के जी दोनों ने लूज कर दिया। तो बताओ ए का वेट कितना हो जाएगा? तुम बोलोगे सर 50 माइनस 10। अच्छा बताओ we B का वेट कितना हो जाएगा? तुम बोलोगे सर 40 माइनस 10। अच्छा, 50 minus 10 is what? 40। 40 minus 10 is what? 30। अभी भी वेट किसका ज़्यादा है? तुम बोलोगे ऑब्वियसली ए का, ये तो कॉमन सेंस है सर, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो वही मैंने बताया कि अगर इनिशियली मेरे पास पता हो कि A is greater than B है, तो उसमें दोनों साइड कुछ कांस्टेंट ऐड कर दो या फिर दोनों साइड कुछ कांस्टेंट माइनस कर दो, उससे इनइक्वालिटी के साइन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट तो यही लिख देंगे, पॉइंट नंबर वन। ठीक है, इसको याद रखना है। If a is greater than b, ठीक है, कोई भी नंबर है, कोई भी इनइक्वालिटी का कुछ भी है, ये एक्सप्रेशन है, a is greater than b है, then ए में कुछ प्लस करो कांस्टेंट एंड बी में भी कुछ प्लस करो कांस्टेंट, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी तरीके से ए में कुछ कांस्टेंट माइनस करो, बी में भी कुछ कांस्टेंट माइनस करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो ये वाला पहला पॉइंट याद रखना है। चलो, सबने बोला सर ये तो बहुत ही सिंपल था, ये तो याद ही है सबको। ठीक है, मतलब इनइक्वालिटी में दोनों साइड हमेशा कुछ ऐड कर सकते हैं। एग्जाम्पल ले लो, एग्जाम्पल ऐसे ले सकते हैं, अगर किसी ने बोला x minus one greater than two, तो x की वैल्यू कितनी, तो तुमने बोला कि sir x minus one greater than two already दे रखा है उन्होंने। अच्छा, यहां पे मुझे x चाहिए सिर्फ, ठीक है, मुझे क्योंकि उन्होंने पूछा है x की वैल्यू क्या होगी। अभी तो तुम लोगों को पता है कि x is greater than two plus one कर दोगे, that is x is greater than three कर दोगे, लेकिन इसका बेस ये डायरेक्टली आया कहाँ से, डायरेक्टली तुमने ऐसे कैसे लिखा, तो उसका एक्सप्लेनेशन ये है कि अगर मेरे पास a greater than b already given है तो मैं दोनों साइड कुछ कांस्टेंट ऐड करूं या कुछ कांस्टेंट माइनस करूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इनइक्वालिटी के साइन में। अब मैंने क्या किया, दोनों साइड वन ऐड कर दिया, x minus one already था, मैंने वन ऐड कर दिया, और मैंने टू ऑलरेडी था, वन ऐड कर दिया, इनइक्वालिटी के साइन में कोई फर्क नहीं पड़ा। Then minus one plus one zero हो गया, x बचा इधर, is greater than two plus one that is three. तो ओरिजिनल जो मेथड था वो एक्चुअल में ये था, लेकिन हमें पता है कि कुछ ऐड करने से या कुछ सब्ट्रैक्ट करने से इनइक्वालिटी में साइन चेंज नहीं होता है, इसलिए हम लोग डायरेक्टली ऐसे भी बोल सकते हैं कि वन को इधर लेके चले आओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Okay, so this was the first point जो हमें याद रखना है। Point number two, point number two के लिए ऐसे सोचो, मेरे पास हम्म, दो नंबर से ऑलरेडी पता है कि मुझे five is greater than suppose two, ये ऑलरेडी मुझे पता है five is greater than two, सबको पता है। ओके, मैंने क्या किया, दोनों साइड फाइव मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों साइड मैंने फाइव मल्टीप्लाई कर दिया, तो देखना क्या होगा, फाइव इंटू फाइव और इधर क्या आएगा टू इंटू फाइव। अच्छा, फाइव इंटू फाइव कितना होता है, twenty five, two into five कितना होता है, टेन। अभी भी साइन में कोई चेंज आया क्या, बोलेंगे नहीं, जैसा था वैसा ही साइन है अभी तक। ठीक है, देखो ओके, मतलब अगर मैं दोनों साइड फाइव मल्टीप्लाई करूं तो कोई साइन चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन लेकिन अगर मैं दोनों साइड माइनस फाइव मल्टीप्लाई कर दूं, दोनों साइड में माइनस फाइव मल्टीप्लाई कर दूं, देखो क्या आएगा, फाइव इंटू माइनस फाइव, इधर कितना आएगा टू इंटू माइनस फाइव। अच्छा फाइव इंटू माइनस फाइव कितना, माइनस का twenty five, two into minus five कितना, माइनस का टेन। अच्छा अभी क्या साइन यही रहेगा? तुम बोलोगे नो सर, इस बार तो साइन चेंज हो गया। क्यों? क्योंकि minus twenty five is less than minus ten. जब नंबर लाइन ड्रॉ करोगे तो माइनस टेन कहीं इधर ही रहेगा, लेकिन माइनस ट्वेंटी फाइव इधर रहेगा, और तुम्हें पता है लेफ्ट वाला हमेशा छोटा होता है राइट वाले से। ओके, this means इस बार साइन तो सर ऐसा हो गया। अच्छा पहले ऐसा साइन था, अभी साइन ऐसा हो गया। क्या किया था मैंने, दोनों साइड माइनस फाइव से मल्टीप्लाई किया था। अच्छा और यहाँ पे साइन तो चेंज हुआ ही नहीं, क्यों? क्योंकि मैंने प्लस फाइव से मल्टीप्लाई किया था। अच्छा इसमें इसका मतलब मल्टीप्लिकेशन में ऐसा नहीं चलेगा, मल्टीप्लिकेशन में कुछ भी हो सकता है। मतलब हो सकता है साइन सेम रह जाए, हो सकता है साइन अलग अलग हो जाए, डिपेंड किस पे कर रहा है। अगर तुमने कोई नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया साइन चेंज हो जाएगा, अगर तुमने किसी पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई किया साइन सेम टू सेम रहेगा। इसको लिखेंगे कैसे पॉइंट बना के, लिख लेते हैं अभी। पॉइंट नंबर टू बोला गया अगर if A is greater than B है, मतलब मुझे ऑलरेडी पता है कि A is greater than B है, then then ए के ए इंटू के मतलब के कोई कांस्टेंट है मल्टीप्लाई कर दिया, एंड बी इंटू के, ये A K is greater than B K तभी होगा व्हेन या if K is a positive number. K अगर एक पॉजिटिव नंबर है तब तो साइन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन A K is less than B K हो जाएगा इफ के कैसा हो, एक नेगेटिव नंबर। के अगर नेगेटिव नंबर है तो साइन में चेंज आ जाएगा। ठीक है, तो ये चीज भी हमें याद रखना है। अच्छा, मैं बार बार ये ग्रेटर देन लिख रहा हूं या फिर यहां भी ग्रेटर देन ही यूज किया है मैंने, लेकिन this is valid for everything, that is A greater than B ले लो, A greater than equal to B ले लो, ए लेस देन बी ले लो, ए लेस देन और इक्वल टू बी ले लो। ठीक है, ये सब में ये वैलिड होगा। ठीक है, कोई भी इनइक्वालिटी है, बेसिक तुम समझो कि इनइक्वालिटी का साइन चेंज नहीं हो रहा है, कब कब साइन चेंज हो रहा है। मैंने अगर मेरे पास कोई पर्टिकुलर इनइक्वालिटी पता है तो मैं क्या बोलूँगा कि उसमें अगर दोनों साइड कुछ ऐड कर दो या कुछ सब्ट्रैक्ट कर दो तो साइन चेंज नहीं होगा।
लेकिन अगर कुछ मल्टीप्लाई करोगे तो डिपेंड करेगा तुम किससे मल्टीप्लाई कर रहे हो। अगर तुम मल्टीप्लाई कर रहे हो एक पॉजिटिव नंबर से, साइन चेंज नहीं होगा, लेकिन अगर तुम मल्टीप्लाई कर रहे हो एक नेगेटिव नंबर से तो साइन चेंज हो जाएगा। ओके, चलो एग्जाम्पल के थ्रू भी देख लेते हैं। एक सपोज किसी ने बोल दिया x by two minus one is greater than five, तो बताओ x की वैल्यू कितनी। ठीक है, तो तुमने बोला x by two minus one greater than five है, तो सबसे पहला स्टेप मुझे x की वैल्यू पता करनी है, तो सबसे पहला स्टेप मैं किसी तरह वन को हटाऊंगा। वन को मैं किस तरीके से हटाऊंगा, दोनों साइड प्लस वन करके, लेकिन वो शो नहीं करेंगे, वो अंडरस्टूड है ऑटोमेटिकली कि प्लस माइनस से साइन चेंज तो होता नहीं है। तो x by two is greater than five plus one, ठीक है, तो x by two is greater than six, यहां तक तो पहुंच चुके हैं। ठीक है, अब मुझे लेकिन x by two की वैल्यू नहीं चाहिए थी, मुझे चाहिए थी x की वैल्यू। अब देखो x by two अगर ग्रेटर देन सिक्स है, मुझे x चाहिए। x बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस एक्सप्रेशन में टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन मैंने अगर एक साइड टू से मल्टीप्लाई किया है तो मैं दूसरे साइड भी टू से मल्टीप्लाई करूंगा। अब मैं सोचूंगा कि टू तो एक पॉजिटिव नंबर है मेरा, टू तो एक पॉजिटिव नंबर है, तो क्या साइन चेंज होगा? तुम बोलोगे नहीं, जैसा साइन था वैसा ही साइन अभी भी रह जाएगा, क्योंकि टू एक पॉजिटिव नंबर है। This means ये टू से टू कटा, x greater than कितना आ गया, ट्वेल्व। ठीक है, तो x greater than twelve आ गया हमारा। ये भी एक सिंपल तरीका था। लेकिन अगर यही एक नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते, that is अगर मेरे पास कुछ ऐसा आता x upon minus two greater than six, for example मान लो ये आता और पूछा जाता x कहाँ से कहाँ तक, तो तुम्हें क्या करना पड़ता, माइनस टू से मल्टीप्लाई करना पड़ता दोनों साइड। जब माइनस टू से मल्टीप्लाई करोगे तो तुम्हें ऑटोमेटिकली क्या करना पड़ता, साइन चेंज करना पड़ता, साइन चेंज करना पड़ता। पहले ग्रेटर देन था, अब लेस देन करना पड़ता। क्यों? क्योंकि तुमने एक नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया। ये कटेगा, x less than minus twelve आएगा, x less than minus twelve आएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो हमने अभी दो पॉइंट पढ़ा, एक में प्लस और माइनस किया कोई फर्क नहीं पड़ा, एक में मल्टीप्लाई किया उसमें क्या हुआ, पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो साइन चेंज नहीं हो रहा है, नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो साइन चेंज हो रहा है। अच्छा ध्यान से एक और क्वेश्चन मैं पूछूंगा, बताना। मेरे पास ऑलरेडी पता है कि five is greater than three, ठीक है, ये मुझे पता है।
मैंने दोनों साइड x से मल्टीप्लाई कर दिया, मैंने बोला five x is greater than three x. क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं if this then this? True है या फॉल्स है, सोच के बताओ। तुम बोलोगे सर आपने तो x के बारे में कुछ बताया ही नहीं, what is x? Positive है, नेगेटिव है, क्या है, कुछ तो पता नहीं है। अच्छा, जब कुछ पता नहीं है तुम डायरेक्टली साइन सर ऐसे कैसे लिख रहे हो, हाउ? क्यों? क्योंकि जब कोई चीज मल्टीप्लाई करते हैं सर इनइक्वालिटी में तो वो डिपेंड करता है साइन उसका कैसा रहेगा, किस पे, कि जिस चीज से मल्टीप्लाई किया जा रहा है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव। ये सर आपने जो लिखा ये वाला केस तब पॉसिबल होगा जब x आपका पॉजिटिव रहा होगा, लेकिन ये वाला चीज इनवैलिड हो जाएगा जब x negative रहेगा। This means ये वाला स्टेटमेंट कैसा है सर, फॉल्स है, सिंपल। ठीक है, चलो अब पॉइंट नंबर थ्री की ओर चलते हैं। सपोज कहीं पे ऐसा लिखा हुआ है कि a upon b greater than one, a upon b greater than one. चलो point number three, a upon b greater than one if then, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं a greater than b? मैंने क्या किया, b को इधर ले आया, क्रॉस मल्टीप्लाई। क्या ऐसा पॉसिबल है? तुम बोलोगे नहीं। क्यों नहीं पॉसिबल है? मैंने बोल दिया नहीं, ठीक है। क्यों नहीं पॉसिबल है, दो मिनट के लिए सोचो। तुम बोलोगे सर यहां से यहां आने में एक्चुअल में हमने किया क्या, इस स्टेप से इस स्टेप पे आने में मैंने क्या किया? तो तुम बोलोगे सर आपने बेसिकली क्या किया, दोनों साइड बी से मल्टीप्लाई कर दिया। मैंने क्या किया बेसिकली ए अपॉन बी में भी बी से मल्टीप्लाई कर दिया, वन में भी बी से मल्टीप्लाई कर दिया, ये बचा ये, ये बचा बी, ये। लेकिन सर अभी आपने तुरंत पॉइंट नंबर टू में बताया है कि जब तक तुम्हें पता नहीं है एक नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तुम साइन को सेम कैसे रख रहे हो, हाउ? तुम बोलोगे अच्छा, this means हमें बताना पड़ेगा कि बी पॉजिटिव है। अगर उन्होंने दे दिया रहता कि b is a positive number then ये पॉसिबल हो जाता, लेकिन अगर दे देते कि b is negative number then ये नेगेटिव में जाता। ठीक है, this means ये नहीं होगा। ठीक है, ये गलत। तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? Example, suppose x minus one upon x greater than one, ये क्वेश्चन आ गया।
तो कैसे सॉल्व करेंगे सर? यहाँ तो x ही फाइंड आउट करना है और यहाँ पे मुझे x के बारे में तो कुछ पता ही नहीं है सर, वो पॉजिटिव है नेगेटिव है, फाइव से बड़ा है, माइनस फाइव से छोटा है, कुछ भी बेसिकली रैंडम कुछ भी नहीं पता है। x is x, x ही तो फाइंड आउट करना है सर। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे? तो मैं ये स्टेप नहीं करूंगा, that is if this then x minus one greater than x नहीं करूंगा, this is wrong, ठीक है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे? राइट वे, राइट वे क्या होगा? राइट वे होगा कि भाई x minus one upon x तो रहने दो, इधर किसी भी तरीके से जीरो बना दो। मतलब, मतलब क्या है, दोनों साइड माइनस वन तो ऐड कर सकते हैं या माइनस वन तो कर सकते हैं, उससे साइन चेंज नहीं होता है। पहले पॉइंट में ही बताया था, कुछ ऐड करो या कुछ सब्ट्रैक्ट करो साइन चेंज नहीं होता है। मतलब x minus one upon x minus one greater than zero, ये तो सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने माइनस वन को इधर ले आया, इधर जीरो हो गया, ठीक है। अच्छा, इसके आगे कैसे सॉल्व करोगे? इसके आगे सॉल्व करोगे तुम एलसीएम तो ले ही सकते हो हमेशा, x minus one minus x upon x greater than zero, okay. तुम अब क्या करोगे, दिख रहा है सर एक्स से एक्स कटा, ये क्या आ गया minus one upon x greater than zero. अब क्या करोगे, एक्स तुम्हें फाइंड आउट करना था, minus one upon x greater than zero आ गया। अब तुमने क्या बोला कि सर मैं माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दूंगा ताकि ये पॉजिटिव हो जाए, लेकिन जब नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करोगे साइन क्या हो जाएगा, चेंज। तो तुम बोलोगे this is one upon x less than zero. क्या किया मैंने यहां से आने में, multiply minus one both side, zero में कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे वो तो जीरो हो जाएगा। अच्छा, तो वन अपॉन एक्स नेगेटिव है। अब तुम्हें पता है कि वन अपॉन एक्स नेगेटिव तभी होगा, वन तो बेचारा एक वन है पॉजिटिव। अच्छा, वन अपॉन एक्स को नेगेटिव होना है, मतलब एक्स को कैसा होना पड़ेगा, सपोज एक्स पॉजिटिव हो गया, बताओ एक्स अगर पॉजिटिव हो गया तो वन अपॉन एक्स कैसा नंबर हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन एक्स नेगेटिव हो गया तो वन अपॉन एक्स कैसा नंबर हो जाएगा, नेगेटिव नंबर हो जाएगा। तो इस केस में तुम्हारा आंसर क्या आ गया, x less than zero. Okay, जिन्हें भी ये स्टेप समझ में नहीं आया वो क्या करो, वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करके देखो मैंने कौन कौन सा स्टेप फॉलो किया, जो भी पॉइंट्स मैंने बताए थे उसको यूज़ करें। तो बेसिकली इस पॉइंट से ये अगर सॉल्व नहीं भी करने आ रहा है तो इसको सॉल्व करेंगे मल्टीपल टाइम्स, बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन तुम्हें जो बेसिक फंडा समझ में आना चाहिए वो ये है कि कहीं भी something upon something is greater than कोई नंबर दिया हुआ है, तुम डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करने वाले हो। क्या करने वाले हो, सबको एक साइड ले आओ, एक साइड जीरो कर दो, उसके बाद सॉल्व करो। चलो ठीक है, पॉइंट नंबर फोर सोच समझ के बताना। ऐसा दिया हुआ A B is greater than A C, then B is greater than C. बताओ ये ट्रू है या फॉल्स है? तुम बोलोगे सर फिर से, मतलब ये कॉमन सेंस है कि सर ये गलत है। क्यों गलत है अब बताओ, वाई वाई गलत? तो तुमने बोला सर बेसिकली आप यहाँ से यहाँ आने में क्या कर रहे हो, यहाँ से यहाँ आने में क्या कर रहे हो, ए से डिवाइड कर रहे हो। अच्छा ए से डिवाइड कर रहे हो, सर आपने डिवीजन का तो कोई पॉइंट पढ़ाया ही नहीं। नहीं, ठीक है, ए से डिवाइड करने का मतलब तुम इनडायरेक्टली ये भी तो बोल सकते हो वन अपॉन ए से मल्टीप्लाई कर रहे हो। किसी चीज को ए से डिवाइड कर रहे हो या वन अपॉन ए से मल्टीप्लाई कर रहे हो, एक ही बात है। तुम बोलोगे हाँ सर आपने मल्टीप्लिकेशन के बारे में बताया है। तो बेसिकली यहाँ से यहाँ आने में उसने क्या किया, मल्टीप्लाई किया one upon A both side, है कि नहीं? जैसे वन अपॉन ए मल्टीप्लाई करोगे ए से ए कट जाएगा, ए से कट जाएगा, बी ग्रेटर देन सी आ जाएगा। लेकिन सर ये वाला तो तभी पॉसिबल होगा ना जब वन अपॉन ए पॉजिटिव होगा। किसी भी सूरत में अगर वन अपॉन ए नेगेटिव आ गया तो ये तो पूरा का पूरा गलत हो जाएगा ना सर, क्योंकि साइन तो चेंज करना पड़ेगा। This means ये वाला चीज फॉल्स है, ठीक है। तो कभी भी ऐसा आ जाए ना A B is greater than A C, तो ये तो नहीं करेंगे, दिस इज रॉन्ग मेथड। तो करेंगे क्या फिर, तुम ये करोगे A B greater than A C है तो obviously A B minus A C greater than zero होगा। यहाँ से यहाँ आने में तो कोई फर्क नहीं पड़ है, दिस इज राइट वे, है ना। इस तरीके से सॉल्व करना है। A B greater than A C है अगर, तो ए बी माइनस ए सी तो ग्रेटर देन जीरो होगा ही। हाँ सर। अब दोनों में क्या ए कॉमन, ब्रैकेट के अंदर क्या B minus C greater than zero. अब यहाँ से सॉल्व करेंगे हम लोग कि इफ, यहाँ दो कंडीशन, अगर ए पॉजिटिव है तो B minus C greater than zero है, अगर ए नेगेटिव है तो बी माइनस सी भी नेगेटिव होगा। नहीं समझ में आया? देखो ये बेसिकली दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन है। बी माइनस सी को एक नंबर मानो, एक बॉक्स, ए को एक बॉक्स मानो। अगर पहला वाला बॉक्स पॉजिटिव है, पॉजिटिव नंबर में पॉजिटिव नंबर मल्टीप्लाई करोगे तभी वो पॉजिटिव बनेगा। पॉजिटिव नंबर में नेगेटिव नंबर अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो कभी पॉजिटिव नहीं बनेगा। इसीलिए मैंने बोला कि अगर ए पॉजिटिव है तो बी माइनस सी को भी पॉजिटिव होना पड़ेगा। लेकिन अगर ए नेगेटिव है तो एक नेगेटिव नंबर में एक पॉजिटिव नंबर मल्टीप्लाई करोगे तो कभी भी पॉजिटिव नहीं आएगा। तो अगर ए नेगेटिव है तो बी माइनस सी को भी जबरदस्ती नेगेटिव होना पड़ेगा।
ओके, चलो ये बातें समझ में आती है। एक और पॉइंट लिखेंगे, एक और पॉइंट प्यारा सा, पॉइंट नंबर फाइव। चलो सोच समझ के बताना। If A is greater than B है then A square is greater than B square. A is greater than B है then A square is greater than B square, possible only when A comma B are both positive. ऐसा क्यों बोला? कोई इसको कॉन्ट्राडिक्ट कर सकता है क्या? हाँ सर कॉन्ट्राडिक्ट, लेकिन बहुत बच्चे ये से सोचते हैं कि सर अगर ए बी से बड़ा है तो ए स्क्वायर तो ऑब्वियसली बी स्क्वायर से बड़ा होगा ना। नहीं बच्चे, ये गलत फहमी है तुम्हारी। सही कैसे बताओगे, बताओ कैसे? सोचो, टू क्या ग्रेटर देन माइनस फाइव है? तुम बोलोगे हाँ sir, two is greater than minus five, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा दोनों का स्क्वायर करो, कितना आ रहा है? टू का स्क्वायर कितना आ रहा है? फोर। अच्छा माइनस फाइव का स्क्वायर कितना होगा? Twenty five, not minus twenty five. क्या four greater than twenty five है? तुम बोलोगे नहीं, गलत। अच्छा तो ए ग्रेटर देन बी है तो A square greater than B square हमेशा नहीं होता है? नहीं। ये कब होता है फिर? तभी होगा जब दोनों के दोनों पॉजिटिव है, मतलब या फिर दोनों के दोनों नेगेटिव है। ठीक है, दोनों के दोनों पॉजिटिव हैं या फिर दोनों के दोनों नेगेटिव है, ठीक है, तभी ये पॉसिबल होगा। ओके, तो ये बेसिक पॉइंट्स थे जो तुम्हें याद रखने हैं, ठीक है। ये अगर याद है तो हम लोग Inequalities को बहुत ही आसानी से सॉल्व करते चले जाएंगे। जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए एक्चुअल में, वो सारे पॉइंट्स यूज आने वाले हैं कहाँ पे, इनइक्वालिटी को सॉल्व करने में, ठीक है। हम लोग जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बेसिकली तो एक एक पॉइंट मैं बताऊंगा कि याद करो, मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन चेंज होता है, कब कब नहीं होता है। कुछ ऐड किया, कुछ ऐसे ग्रेटर देन वन है तो क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। स्क्वायर किया तो किस केस में स्क्वायर किया, दोनों साइड पॉजिटिव था इसीलिए स्क्वायर कर दिया, साइन अलग अलग है तो स्क्वायर नहीं करेंगे। ये सारी बातें यूज़ करेंगे हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने में, इसीलिए ये पांच पॉइंट याद रखो, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट।